Hello friends and welcome to my channel YashChetna. Friends, इस दुनिया में जो हमें लेकर आते हैं वो अपना फ़र्ज़ कभी नहीं भूलते। हम बच्चे हैं, हम बच्चों की तरह अपना फ़र्ज़ भूल जाते हैं, पर वो कभी नहीं भूलते। आप सोच रहे होंगे मैं किसके लिए बोल रही हूँ। सही पहचाना, मैं अपने Parents के लिए कह रही हूँ। आपके Parents, आपके Parents के Parents, आपके बच्चों के Parents, मतलब जो पेरेंट हैं वो कभी अपना फ़र्ज़ नहीं भूलते। फ्रेंड्स, मैं इस बारे में और आगे आपसे बातचीत करूँ इसके पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल यश चेतना को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, और आपने कर लिया है तो अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव्स को सब्सक्राइब करवाइए, लाइक करवाइए और शेयर करवाइए। चलिए फ्रेंड्स, आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए मैं आपको आज की बात अपनी एक कहानी के थ्रू समझाना चाहती हूँ। जुगल किशोर जी ने ये कहानी मुझे बताई थी। जुगल एक्चुअली ये कहानी नहीं, उनके पड़ोस में ही जो एक दंपति रहते थे, एक परिवार रहता था, जॉइंट फैमिली थी, उसके बारे में जुगल किशोर जी ने ही मुझे ये बताया था। उनके पड़ोस में राजेश और रागिनी रहते थे अपने माता-पिता के साथ। राजेश के पिताजी Gangaram और माताजी Parvati उनके साथ रहते थे, और राजेश के बेटा यश और बिटिया याशिका। ये एक छोटा सा परिवार, एक छोटी सी जॉइंट फैमिली एक साथ रहते थे। उस दिन एक तारीख थी और सब घर में बहुत खुश-खुश घूम रहे थे, क्योंकि रागिनी ने अपना हार, गोल्डन necklace, उसने गिरवी रख दिया था, क्यों कुछ दिन पहले घर में आर्थिक समस्या आ गई थी, इसलिए तो उसने अपने हस्बैंड से कह दिया था कि इस बार आप एक तारीख को जो आपको सैलरी मिलेगी तो आप मेरा हार छुड़वा के लाओगे। और याशिका वो बड़ी खुश घूम रही थी, क्योंकि वो हर महीने पापा से थोड़ा-थोड़ा रुपया ले रही थी, उसको Laptop खरीदना था इसलिए। और उधर यश भी बहुत खुश घूम रहा था कि वो पूरे साल की Fees एक ही बार में सबमिट करवा देगा पापा से कहकर, तो उससे क्या होगा, उसको पूरे साल किसी के भी सामने अपनी नज़रें नहीं झुकानी पड़ेगी, क्योंकि पूरे साल की Fees उसने सबमिट करा दी, बस ठीक है। तो इस तरीके से ये सब बहुत खुश-खुश घूम रहे थे। राजेश आए आते ही उन्होंने रागिनी को उसका necklace दे दिया। अपना necklace देखकर रागिनी तो बहुत खुश हो गई। हाँ ये तो वही necklace है। वो यही सोचने लगी, अरे ये तो वही necklace है। उसने अपने हस्बैंड को नाश्ता दिया, वो हस्बैंड नाश्ता करने बैठ गए और रागिनी अपने रूम में चली गई। हस्बैंड राजेश ने याशिका को जो आखिरी किश्त थी वो दे दी, क्योंकि याशिका को फिर अपना Laptop ऑर्डर करना था तो वो भी अपने रूम में चली गई। और इधर यश ने भी पापा से पैसे ले लिए, क्योंकि उसको नेक्स्ट डे जाकर अपनी पूरे साल की Fees सबमिट करनी थी। सब अपने अपने रूम्स में चले गए। इधर राजेश अपने पिता Gangaram और माँ Parvati के साथ वहीं बैठे रह गए। नाश्ता करने लगे। माँ ने देखा कि रागिनी जल्दी जल्दी में पानी नहीं देकर गई है। माँ गई और पानी ले आई और उनसे कहा, लो बेटा तुम पानी पियो, क्योंकि देखो तुम्हें कितना पसीना आ रहा है। और अपने पल्लू से उनका पसीना पहुँचने लगी। तो माता पिता की, मम्मियों की तो आदत ही होती है ना ऐसे कि पल्लू से पसीना वसीना पहुँचने की, तो उन्होंने पसीना पहुँचना शुरू कर दिया। तो पल्लू से पसीना पहुँचने लगी। इतने में पिताजी आए। अब राजेश को बहुत बुरा लग रहा था। राजेश के पिताजी ने कहा था कि मुझे चश्मा बनवाना है नया, तो वो अपने पिताजी को देखकर बोला, पापा इस महीने तो मैं आपका चश्मा नहीं बनवा सकूँगा, मुझे बड़ा दुख हो रहा है। पापा ने कहा, कोई बात नहीं बेटा, तुम अगले महीने बनवा देना, अभी तो बच्चों का भी तो ज़रूरी था ना, रागिनी का हार हार भी छुड़वाना ज़रूरी था और याशिका के लिए Laptop भी लेना ज़रूरी था और उसकी Fees भी सबमिट करनी ज़रूरी थी, तो तुम मेरी चिंता मत करो। फिर वो अपनी माँ की तरफ देखा, ये राजेश ने देखा तो उनको बोला, माँ आपने कहा था इस इस महीने आप तीर्थ पे जाना चाहती हैं, पर मैं आपको भी रुपए नहीं दे सका। ये सोचकर वो रुआंसा होकर बैठ गया। तो माँ ने कहा, बेटा परेशान मत हो, ये बताओ तुम्हारे जूते इतने जो फट रहे हैं, तुम जूते नहीं खरीदोगे अपने लिए? बोला, माँ नेक्स्ट मंथ खरीदूंगा, इस बार तो अभी पैसों की तो वैसे ही बहुत दिक्कत हो गई, पैसे हैं ही नहीं इतने कि मैं अपने shoes भी खरीद सकूं। तो पापा ने कहा, देखो बेटा तुम्हें डायबिटीज़ है और डायबिटीज़ में पैरों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है, तो तुम अपने पैरों का ध्यान रख, रखना चाहिए। और तो माँ ने कहा, देखो पापा तुम्हारे लिए क्या लाए हैं। और ये बातचीत चली रही थी, इतने में रागिनी ने अपना necklace अपने अलमीरा में रखा और वो बाहर निकल आई। और इन the mean while Yashika ने भी अपना Laptop ऑर्डर कर दिया क्योंकि उसके पास पूरे पैसे हो चुके थे। और उधर यश भी अपनी काम करके और तीनों लोग बाहर आए, जहाँ पर दादा दादी और पापा बैठे हुए थे। अब जब Parvati राजेश की माँ, उन्होंने कहा कि देखो पापा तुम्हारे लिए क्या लाए हैं तो वो आ, सब बाकी तीनों को भी हैरानी हुई कि अरे पापा क्या लाए हैं, हम भी तो देखें। तो राजेश ने डब्बा खोला और उसके अंदर बहुत सुंदर shoes, बेस्ट क्वालिटी के shoes रखे हुए थे। उसने कहा, पापा ये क्या, आप ये shoes कहाँ से लाए? आप मुझे पहले बताओ आपके पास इतने रुपए कहाँ से आए? पापा ने कहा, बेटा तुम पहन के देखो साइज़ तुम्हारा सही है कि नहीं। तो बोला, पापा मैं देख लूँगा। बोले, देखो तुमने तुम्हारे बच्चों का ध्यान रखा ना, रखा ना, अपने बच्चों का अपनी पत्नी का ध्यान तुमने रखा ना, तो तुम मेरे बच्चे हो, तुम्हारा ध्यान मैं नहीं रखूँगा तो कौन रखेगा, इसलिए मुझसे बहस मत करो, तुम पहले पहन के देखो। राजेश तो अपने माता पिता का वैसे ही सम्मान करते थे, उन्होंने shoes निकाले और पहन के देखा, सेम साइज़ जो उनको चाहिए था और बहुत सुंदर कलर और अच्छी क्वालिटी के shoes. उनका मन खुश हो गया। उन्होंने कहा, देखो पापा, आपका कहना मानकर मैंने ये shoes पहन लिए, अब मेरा कहना मानकर मुझे बताइए आपके पास ये रुपए कहाँ से आए? तो पापा ने कहा, अरे कुछ नहीं, वो नया स्कूल खुला है नुक्कड़ पे एक, उन लोगों को टीचर्स चाहिए थे और मैं सारे दिन घर में बैठा ही रहता था, कुछ काम तो कर नहीं रहा था, बैठ के बस सारे दिन इधर उधर इधर उधर करो, तो मैंने वहाँ पे नौकरी ज्वाइन कर ली है। आज मुझे वहाँ से सैलरी मिली है, फर्स्ट पहली तनख्वाह, उसमें मैं तुम्हारे लिए shoes ले आया। मुझे पता था तुम अपने लिए shoes नहीं लेकर आओगे। तो फ्रेंड्स, ये होते हैं माता पिता, ये होते हैं, ये होता है परिवार जिसमें हम एक दूसरे के बारे में सोचते हैं। और माता पिता तो अंत समय तक भी अपने बच्चों के लिए ही सोचते हैं और पूछते हैं। आपको वो पता होगा जब एक, एक लड़के से उसकी प्रेमिका ने कहा कि अपने माँ का हृदय निकाल कर लेकर आओ, तब मैं तुमसे शादी करूँगी। माँ ने कहा, कोई बात नहीं बेटा, अपना हृदय, मेरा हृदय तुम ले जाओ, तुम शादी करके सुखी रहो। जब वो लड़का वो माँ का हृदय लेकर जा रहा था तो रास्ते में उसको ठोकर लगी। आप जानते हैं हृदय से क्या आवाज़ आई? बेटा तुम्हें कहीं चोट तो नहीं लगी? मतलब कि माँ के हृदय से भी वही आवाज़ आ रही थी। तो माँ बाप तो होते ही ऐसे हैं कि हर हाल में हर समय वो आपका ही फ़ायदा सोचते हैं, वो आपका ही जो कुछ भी करना है वो आपके लिए ही करते हैं फ्रेंड्स। इसलिए मैं आपसे एक बात ही कहना चाहूँगी, अभी भी चलती है जब आंधी कभी गम की, अभी भी चलती है जब आंधी कभी गम की, माँ की ममता मुझे बाहों में छुपा लेती है। अभी भी चलती है जब आंधी कभी गम की, माँ की ममता मुझे बाहों में छुपा लेती है। शौक तो माँ बाप के पैसों से ही पूरे होते हैं, अपने पैसों से तो बस ज़रूरतें पूरी होती हैं। भगवान का दिया सबसे कीमती तोहफ़ा आप जानते हैं क्या है? भगवान का दिया सबसे कीमती तोहफ़ा कुछ नहीं, बस मेरे पापा आप हो। See you friends.